आज हम मधुबनी जिला के लहेरियागंज स्थित मुसहरी टोल में संचालित डॉक्टर अंबेडकर शिक्षा केंद्र पर पहुंचे हैं। डॉक्टर अंबेडकर शिक्षा केंद्र इस महादलित टोल के बच्चों के लिए चलाई जा रही है। इस महादलित टोल के छोटे छोटे बच्चे जो शिक्षा से वंचित थे, उन्हें शिक्षा से जोड़ने के लिए डॉक्टर अंबेडकर शिक्षा केंद्र की मुहिम लगातार तीन सालों से काम कर रही है। लॉकडाउन की अवधि को छोड़ दे तो यहाँ डॉक्टर अंबेडकर शिक्षा केंद्र जिस प्रकार से इस महादलित टोल के बच्चों के लिए एक केंद्र दिए हैं, इस केंद्र पर बच्चे फ्री पढ़ने के लिए आते हैं और उन बच्चों के लिए डॉक्टर अंबेडकर शिक्षा केंद्र एक प्रकार से मील का पत्थर साबित हो रहा है, या कहे कि शिक्षा से वंचित परिवार अब शिक्षा से जुड़ने के लिए प्रेरित हो रहे हैं। ऐसे में हम यहाँ आपको मिलवाते हैं Dr anil Kumar सर से, जो डीयू में इतिहास के प्रोफेसर हैं और इस केंद्र को देखने के लिए, विजिट करने के लिए मधुबनी जिला के इस महादलित टोल पर पहुंचे हैं। और यहाँ पहुंचने के बाद ये केंद्र किस प्रकार से प्रभावित किया है, इन तमाम बातों की जानकारी डॉक्टर अनिल सर से हम लेंगे। सर, सबसे पहले आपका Mithila Dastak पे स्वागत है।
धन्यवाद आपको।
यहाँ जब आप आए तो इस केंद्र को देख करके कि, किस प्रकार की प्रतिक्रिया आपको आ रही है?
यहाँ जब मैं आया तो मैं तो काफ़ी विचलित हो गया।
क्यों सर?
यह देख के कि आज़ादी के इतने वर्ष हो गए, आज भी हमारे लोग या हमारी सरकार जो है मुख्य धारा में इन वंचित वर्ग के लोगों तक नहीं पहुँच, उनकी पहुँची है। और दूसरा यह है कि जब मैं देखा कि ये बच्चे आप देख रहे हैं कि यहाँ पढ़ाई कर रहे थे, जिसके ऊपर न तो छत है न कोई कमरा है। आप समझ सकते हैं कि जो बच्चा जो है बरसात में क्या पढ़ता होगा, गर्मी में क्या पढ़ता होगा। अगर यहाँ आज की, आज के डेट में अगर 2021 की हम बात करें, अगर इस तरह से अगर शिक्षा व्यवस्था चल रही है तो बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण है। दूसरा मुझे हर्ष यह भी हुआ, खुशी यह भी हुई, जो आपकी जो डॉक्टर अंबेडकर शिक्षा केंद्र है, इनकी कम से कम पहुंच तो यहाँ तक पहुंची कि जहाँ तक सरकार नहीं पहुंच पाई है वहाँ अगर यह पहुंच गए हैं तो इस बात का मुझे काफ़ी हर्ष रहा है। दूसरा यह है कि जैसे राजनारायण जैसे लोग जो हैं, आप जैसे लोग जो हैं, अगर इस कार्य में आगे बढ़ रहे हैं तो वाकई में काबिले, काबिले तारीफ़ है।
आइए सर।
आपको धन्यवाद भी देते हैं, आपको शुभकामना भी देते हैं कि आगे भी आप इस तरह से कार्य करें। और हम तो अनुरोध भी करेंगे, सरकार से भी अनुरोध करेंगे कि चाहे किसी कारण से हो, हालांकि आपकी तो सारी परियोजनाएं हैं जो हम नेट पे भी देखते रहते हैं, हम बच्चों को पढ़ाते भी हैं कि आप यह परियोजना चला रहे हैं, वह परियोजना जो है अंतिम जन तक जब तक नहीं पहुंचेगा तब तक आपकी सफलता नहीं विफलता मानी जाएगी।
जिस प्रकार से अनिल सर का कहना है कि अंतिम जन तक जब तक शिक्षा की लौ नहीं पहुंचती है तब तक सरकार की जो योजनाएं हैं वो निष्फल होगी, विफल होगी। और ये अंबेडकर शिक्षा केंद्र इस क्षेत्र में जो कार्य कर रही है, इसको लेकर के क्या कहना चाहेंगे, जबकि बहुत सारे एनजीओ काम कर रहे हैं इस क्षेत्र में, लेकिन धरातल पर जब आप पहुंचते हैं तो वहाँ इस प्रकार की रूपरेखा या इस प्रकार की व्यवस्था नहीं पाई जाती है। लेकिन अंबेडकर शिक्षा केंद्र इस जगह पर ही नहीं बल्कि बिहार के कई क्षेत्रों में, कई जगहों पर केंद्र चला रहे हैं और बच्चों को सही शिक्षा से जोड़ने के लिए स्वायत्त के रूप में कहें या कहें कि डोनेट फॉर सोसाइटी के माध्यम से जिस प्रकार से ये कार्य कर रही है, इसको लेकर के क्या कहेंगे?
ये तो बहुत अच्छी बात है और अंबेडकर शिक्षा संस्थान को धन्यवाद भी मैं दिल से धन्यवाद देता हूँ कि वो इस तरह से कार्य करते हैं। मुझे, मेरी तो बातचीत हुई राजनारायण से, तो वो तो बोला बिहार में सत्तर जगह है और निश्चय ही अगर सत्तर जगह इस तरह से जहाँ बच्चे से निःशुल्क, बच्चों को निःशुल्क पढ़ाया जाता है, उनसे कुछ पैसा नहीं लिया जाता है और यहाँ तक जो जो शिक्षक हैं वो भी सेवा भाव से आ रहे हैं, तो निश्चय ही आप जो मील मील का पत्थर शब्द का प्रयोग किए, वो वाकई में मील का पत्थर साबित होगा और मेरी शुभकामनाएं भी रहेगी। और तब ये कौन सा विकास कहलाएगा आपका? यह विकास अधूरा विकास कहलाएगा। हो सकता
विकास का तो ज़मीनी हकीकत तो यहीं से पता चलेगा जब अंतिम जन से आप आकलन करेंगे।
हम्म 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 और विकास का हकीकत मैं देख रहा हूँ कि जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके बदन पे कपड़ा नहीं है, और जब बदन पे कपड़ा नहीं है तो इन, इनका खान पान क्या रहा होगा, हम लोग तो अनुभव कर ही सकते हैं।
जब हम आ रहे थे तो देखे कि इस मोहल्ला में न सड़क है, न बच्चों के रहने के, खाने पीने के लिए सही तरीका से उसके पेरेंट्स जो है सो व्यवस्था कर पाते हैं, और न ही यहाँ उस प्रकार का घर देख रहे हैं जो एक रहने के लिए घर होना चाहिए। जो भी घर देखे हैं टाट फड़क का घर दिख रहा है। आप सामने में देख रहे हैं यहाँ जो सड़क आ रही है कच्ची सड़क है। ये महादलित परिवार है और इक्कीसवीं सदी में इस प्रकार की व्यवस्था इनके घर तक पहुँचने के लिए बनाई गई है। तो ये किस प्रकार का आ, साइन जो है दिख रहा है,
ये तो दिखने से लग रहा है कि ऐसा है कि इसको वाकई में छोड़ा छोड़ा गया है, इधर किसी की ध्यान आकर्षित हुई ही नहीं, या तो वो आज तक सरकार यहाँ तक पहुँच ही नहीं पाई है।
इग्नोर किया नहीं जा रहा है लगता है।
जो आप लोग, आप लोगों को तो धन्यवाद देना चाहिए कि आप लोगों ने ऐसा जगह खोज लिया, आप यहाँ तक पहुँच लिए।
तो ये है डॉक्टर अनिल सर और दिल्ली यूनिवर्सिटी में इतिहास के प्रोफेसर हैं और संयोग देखिए कि मधुबनी ज़िला से ही हैं और सर का जो भावनात्मक जो प्रेम है, जो प्रेम आज इस स्थल पर पहुंचकर दिखाए हैं, तो सर को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। साथ में Dr ambedkar shiksha kendra के संचालक, संस्थापक जो भी कहें, राजनारायण राजू जी हैं और सचिवालय में कार्यरत हैं, तो इनसे भी जानकारी लेंगे कि इस स्थिति को लेकर के क्या कहना चाहेंगे।
आ, सबसे पहले तो धन्यवाद आपके Mithila Dastak टीम को कि आपने इस खबर को महत्वपूर्ण समझा और इसको कवर कर रहे हैं। अनिल भैया को धन्यवाद कि आज यहाँ आए हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं और हमारे अग्रज भी हैं। तो ये हम लोग का मुहिम है कि पारमिता एजुकेशन वेलफेयर ट्रस्ट के द्वारा हम लोग इस अंबेडकर शिक्षा केंद्र का संचालन कर रहे हैं। हम लोग का मुख्य ये है, उद्देश्य है कि समाज का जो सबसे वंचित तबका है, जो आज भी शिक्षा से मरहूम है, आज भी शिक्षा से वंचित है, जो शिक्षा उसको मिलना चाहिए वो मिल नहीं पा रहा है, चाहे उसका ये पारिवारिक माहौल हो, चाहे उसका जो आवासीय जो एरिया है उस एरिया का जो परिवेश है, इन सब परिवेशों पर भी डिपेंड करता है। तो ये लोग पूर्णतः शिक्षा से वंचित है, खासकर जो डिप्रेस्ड क्लास है, मुसहर है, मेहतर है, डोम है, रविदास वगैरह है, या भी और भी जो डिप्रेस्ड क्लास के वर्ग के जो भी जातियां हैं, तो उन सब बच्चों तक आज तक अब अभी आप देख रहे हैं कि क्या स्थिति है। तो जाहिर सी बात है, जब ये स्थिति है, बगल में स्कूल भी है, तो स्कूल की कैसी व्यवस्था है उस पर मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगा। लेकिन हम लोग का मुख्य उद्देश्य ये ही है कि इन बच्चों को, जो बच्चे पढ़ने से इतरा रहे हैं या उनको माहौल नहीं मिल रहा है या फिर उसका परिवेश नहीं मिल रहा है जिसके चलते वो नहीं जा पा रहे हैं, तो उनको उस तरह से जो मोटिवेट करना है। और उनको सबसे पहला उद्देश्य हम लोग का है कि स्कूल तक पहुंचाना है। सरकार की जो व्यवस्थाएं हैं, स्कूल है या फिर क्या कहते हैं आवासीय विद्यालय वगैरह है, तो उन सब तक इन बच्चों को उन सब का लाभ दिलवाना हम लोग का प्रमुख उद्देश्य है। और उसी उद्देश्य के तहत हम लोग प्राथमिक तौर पर बच्चों को बैठना सिखा रहे हैं कि कम से कम वो हमारे साथ दो घंटा बैठे, बैठकर पढ़ाई का महत्व जाने, अपने आप को जाने, और उनके अभिभावकों को भी जो है सो उनका जो जो व्यसन है, कुछ अभिभावकों का अनावश्यक ड्रंक वगैरह का बिजनेस ये व्यसन रहता है, तो उन सबको भी मोटिवेट करते हैं कि भाई आप ड्रंक वगैरह नहीं, ड्रिंक वगैरह नहीं करिए, आप अपने बच्चों के बारे में सोचिए। और यही उद्देश्य है कि सरकार का जो भी स्कीम्स है, हालांकि सरकार की कई स्कीम है, लेकिन वो उसकी क्या स्थिति है वो बेहतर आप लोग जानते हैं, लेकिन उन स्कीम तक का लाभ सही रूप से इन लोगों तक पहुंचाए। मुख्य उद्देश्य ये है कि आवासीय विद्यालय है, वहाँ भी हम लोग प्रयास करें, इसमें जो बच्चे अच्छे हैं उनको भेजेंगे। आ, बालिका का जो एस सी एस टी का आवासीय विद्यालय है उसमें भेजने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं। हमारे कुछ बच्चे इसमें स्वच्छ हैं, तो उनको हम लोग प्रयास में हैं कि नवोदय विद्यालय का भी फॉर्म वगैरह फिलअप करा के उनकी तैयारी स्पेशल रूप से उन बच्चों के लिए एक स्पेशल क्लास का व्यवस्था करें, और इस दिशा में हम लोग कार्य कर रहे हैं। हालांकि अभी हमारा जो यहाँ पहले लॉकडाउन से पहले एक छोटा सा कमरा हुआ करता था एस्बेस्टस, इन, इन, इन लोगों ने व्यवस्था किया था, एस्बेस्टस एस्बेस्टस एक बांस वगैरह खड़ा करके एस्बेस्टस वगैरह लगाया गया था, तो उसी के छाँव में बच्चे लोग पढ़ रहे थे।
थोड़ा दिखाइए कैमरामैन पीछे भी। हम्म।
लेकिन बाढ़ आई, ये बरसात दो दो साल से तो लॉकडाउन में जो है सारा स्कूल बंद था, तो ये हमारा संस्थान भी बंद था। अब स्कूल खुली है तो अब बाढ़ बरसात में ये पूरा गिर गया, एस्बेस्टस वगैरह भी सारा ध्वस्त हो गया है। तो हम लोग इसे इसको फिर से खड़ा करेंगे। तत्काल हमारे बच्चे इसे ये चबूतरा है, इसी चबूतरा पर बैठ कर पढ़ते हैं।
और अभी चूँकि ठंडी गिरने वाली है तो हमारी सबसे बड़ी चिंता है कि जल्द से जल्द इन बच्चों को जो है एक छाँव थोड़ा दे दिया जाए। यही है।
विद्यालय पर पढ़ाने के लिए बच्चों को भेजते हैं, शिक्षक आते हैं पढ़ाने के लिए, कैसा माहौल है यहाँ पे शिक्षा का?
जी। जी। बहुत बेस्ट।
अंबेडकर शिक्षा केंद्र जब से आई है तब से बच्चों में शिक्षा के प्रति कुछ ललक जगी है, जगी है।
हाँ हाँ सर। हाँ बहुत
क्या नाम है आपका?
उपेंद्र राम।
क्या कहना चाहेंगे अंबेडकर शिक्षा केंद्र के बारे में?
बहुत अच्छी बात है।
अच्छा से काम कर रहे हैं डॉक्टर अंबेडकर शिक्षा केंद्र?
हाँ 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 सब पढ़ाते हैं हम लोग बैठ कर के देखते हैं।
सरकारे चलि अबै छथिन।
शिक्षक आते हैं, रेगुलर आते हैं कि कभी कभी आ जाते हैं?
हाँ। नहीं रेगुलर आते हैं।
नहि सर।
रेगुलर आते हैं। बच्चे कितने आते हैं लगभग पढ़ने के लिए?
साठि साठि सत्तर गो हेतै बच्चा रे।
बहुत है सर।
साठ सत्तर बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए।
हाँ सर जी।
हम्म।
आ एकर टोलके फेर चलि औतै तऽ आओर आओर भऽ जेतै डेढ़ पौने दू सए बच्चा भऽ जेतै तऽ आओर बढ़िआँ बात है।
तो मारि हो छै। हूँ।
ताहि लऽ कऽ।
क्या नाम है आपका?
अशोक सर है सर।
यहाँ जो बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं कि नहीं आते हैं?
आते हैं सर।
ये अंबेडकर शिक्षा केंद्र पर शिक्षक पढ़ाने के लिए रेगुलर आते हैं कि कभी कभार आते हैं?
रेगुलर आते हैं
रेगुलर आते हैं। पढ़ाई से संतुष्ट हैं आप लोग? आप लोगों के बच्चों में परिवर्तन हो रहा है कि शिक्षा के प्रति जो पहले से और अब अब जो अंबेडकर शिक्षा के माध्यम से जो शिक्षा दी जा रही है, इसमें कुछ फर्क पड़ रहा है?
संतुष्ट है। पहले पहले से सर सुधरा है बच्चा यहाँ के लोग।
अच्छा अच्छा, गार्जियन सब में कुछ जो नशा पानी का है उसके प्रति भी कुछ जागरूक हुई है कि नहीं?
पहले जागरूक हुआ उतना अब सब कंट्रोल हो गया हो गया।
हो गया है। तो ये है अंबेडकर शिक्षा केंद्र का सबसे बेहतरीन प्रयास। हम आपको बता दें कि Dr ambedkar shiksha kendra Paramita trust के तहत संचालित है और इस ट्रस्ट को आर्थिक सहयोग की आवश्यकता है और चाहते हैं कि ऐसे स्लम बस्ती में बच्चे शिक्षा से जोड़े या शिक्षित हो सके तो आपको भी सहयोग करने की आवश्यकता है। और Dr ambedkar shiksha kendra की मजबूती आपके ऊपर जिम्मेदारी है कि हम और आप मिलकर इस संस्थान को आगे बढ़ाएं और ऐसे बच्चों को शिक्षा से जोड़ने के लिए एक जो पहल है Dr ambedkar shiksha kendra की, उस पहल को आगे बढ़ाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में Dr ambedkar shiksha kendra की जो पहल है, इस पहल को लेकर के आपकी क्या प्रतिक्रिया है या इसके बारे में आप क्या कमेंट करना चाहते हैं, हमारे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कीजिए। और साथ में हम यही कहेंगे कि इस वीडियो को आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को अब तक आप लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।